Hello everyone, good morning, welcome to my another video. तो इस वीडियो में आपको मेरे पूरे दिन दे, देखने को मिलेगा, जिसमें मैं दो दिन रिकॉर्ड की हूँ, like day fourteen and day fifteen. और मैं मॉर्निंग में फाइव थर्टी को उठ गई थी। उठने के बाद मैं अपना देखो टेबल वगैरह मेरा बहुत ज़्यादा मैसी मैसी हो गया था, क्योंकि मैं रात को कुछ क्लीन करके नहीं सोई थी। मतलब पढ़ने के बाद ऐसा होता है ना कि जल्दी जाके सो जाओ, तो मन नहीं करता है कुछ क्लीन करने का। तो मैं मॉर्निंग में उठी, उठने के बाद मैं छत पे वॉकिंग की, फिर मैं चीकू को घुमाने लेके गई और उसके बाद मैं अपना रूम वगैरह क्लीन की, टेबल वगैरह क्लीन की, क्योंकि मुझे वो मैसी पसंद नहीं है। और अगर तुम क्लीन करके पढ़ो ना हर चीज़, तो तुमको पढ़ने में एक मोटिवेशन भी मिलता है और तुम थोड़ा सा कंसिस्टेंट भी रहते हो। और मेरे साथ ऐसा है ना कि एक टेबल जो है मेरा, उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि पीसी है, फिर से बुक्स वगैरह रखी हूँ। तो मुझे एक ऐसे क्लीन टेबल चाहिए जिसमें मैं सिर्फ अपना बुक्स रख पाऊँ, जो चीज़ मैं पढ़ सकूँ वो रख पाऊँ। तो बस ये टेबल इसलिए मैं साइड में लगाई हूँ। और यहाँ पे मैं हनुमान चालीसा सुन रही थी। जैसे कि मॉर्निंग में मैं कुछ मोटिवेशनल चीज़, हनुमान चालीसा या फिर एक चैनल है जहाँ से वो बुक्स का समरी बताते हैं, और वो जो बुक्स होता है ना मोटिवेशनल बुक होता है, तो ब्रेक टाइम में मैं वहाँ से सुन लेती हूँ। एक्चुअली मुझे अभी याद नहीं आ रहा है, तो वो वो चैनल का नाम मैं आपको पिन कमेंट में डाल दूँगी। आई थिंक रीडर बुक करके है, आप लोग सर्च भी कर सकते हो। और फिर मैं शावर वगैरह लेने चली गई, तो थोड़ा सा लेट हो गया मुझे। लाइक मैं आठ बजे से पढ़ने बैठी थी, बट अभी मैं सोची हूँ ना कि मैं मॉर्निंग में उठूँगी और उठने के बाद मैं मतलब चीकू को मेरा वो काम है वो मैं घुमाने लेके जाऊँगी, फिर आके थोड़ा सा ब्रश वगैरह किया, मतलब और टेन टू फिफ्टीन मिनट में अपना पढ़ने बैठ जाऊँगी। फिर उसके बाद उठ के एक घंटे का ब्रेक लेके फिर सब कुछ करूँगी। क्योंकि क्या हो रहा है ना कि मैं इस चीज़ को फॉलो तो कर रही हूँ कि सब काम करने के बाद पढ़ रही हूँ, तो फर्स्ट स्लॉट करने के बाद क्या होता है, जब सेकंड स्लॉट करती हूँ ना तो उसमें मुझे नींद आने लगता है। और अगर मैं मॉर्निंग वाला स्लॉट करूँ करूँगी तो उसमें क्या होगा कि फ़र्स्ट स्लॉट किया, देन अपना ब्रेक लिया, फिर उसके बाद सेकंड स्लॉट किया, तो उससे मुझे नींद भी नहीं आएगा और ये चीज़ें वर्क भी करेगा। क्योंकि आ, मैं मतलब इस चीज़ को बहुत दिन से फॉलो कर रही थी, बट बीच में क्या हुआ ना कि मैं सोची कि नहीं शावर वगैरह लेने के बाद मैं स्टडी करूँगी। वो वो चीज़ भी सही चल रहा था, बट वो आठ बजे पढ़ना ना, वो थोड़ा सा एक माइंड में आपके रहता है कि नहीं हम इतना देर तो पहले उठे थे और मैं सात बजे या फिर आठ बजे मैं पढ़ने बैठ रही हूँ। तो बात तो सेम होता है, बट अगर आपका माइंड एक होता है ना, एक कंफर्ट जोन में वो चला जाता है। बस इसी वजह से मैं सोची हूँ कि नहीं, मॉर्निंग में उठ के सबसे पहले स्टडी किया, उसके बाद फिर ब्रेक लेके फिर स्टडी किया, तो वो आपको एक लगता भी है कि हाँ चलो मैं पढ़ाई की थी मॉर्निंग में उठ के, इस टाइप से। और यहाँ पे मैं इंटरनेशनल रिलेशन के क्लास कर रही हूँ, जो कि मैं विज़न आई से कर रही हूँ। और मुझे पता है कि देखो इंटरनेशनल रिलेशन जो है वो आपके करंट से आता है, लेकिन करंट आपको कब समझ में आएगा, जब आपका स्टैटिक पार्ट सही रहेगा ना, सॉरी स्ट्रॉन्ग रहेगा, तो आपको करंट समझ में आएगा। तो स्टैटिक पार्ट के लिए अगर आपके पास कोई वीडियो लेक्चर है तो वहाँ से देख सकते हो, या फिर कोई नोट्स है उसको रेफ़र कर सकते हो। नहीं तो यूट्यूब पे बहुत सारे चैनल आपको मिल जाएंगे, जैसे कि वल्ली आई एस का ही चैनल है जो नाइनटीन आवर्स का इंटरनेशनल रिलेशन वो कराए हैं शायद, तो आप वहाँ से कर सकते हो। क्योंकि करंट समझने के लिए भी ना आपको एस्थेटिक का होना, मतलब एस्थेटिक का नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो I R में मुझे थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है। मैं सोची थी पहले कि मैं न्यूज़ सॉरी न्यूज़पेपर और मैगज़ीन ही करूँगी, बट वो करने के बाद चीज़ें उतना क्लियर नहीं हो रहा था, तो ज़्यादा नहीं, मे बी ट्वेंटी लेक्चर है तो हो जाएगा टेन टू फिफ्टीन डेज़ में ये लेक्चर भी कंप्लीट हो जाएगा। और एक बार जो चीज़ें क्लियर हो जाती है ना तुम्हारे माइंड में, तो फिर तुम उसको भूल नहीं पाते और उसको टालते जाओगे ना कि चलो कर लेंगे कर लेंगे, तो ना तुम इधर का कर पाओगे ना उधर का कर पाओगे, और तुम्हारा टाइम भी वेस्ट चला जाएगा और तुम अच्छे से पढ़ाई भी नहीं कर पाओगे। And coming to the next days, तो मैं मॉर्निंग में वही फाइव थर्टी को उठी थी, फिर वो चीकू को ले जाने के बाद मैं सिक्स थर्टी तक पढ़ने बैठ गई थी। तो ये वाला जो रूटीन है ना, ये मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है कि उठने के आधे एक घंटे के बाद तुम पढ़ने बैठ जाओ, फिर दो तीन घंटे पढ़ाई करके अपना ब्रेक लो। तो वही है, मॉर्निंग का मेरा सबसे पहला काम होता है To do list बनाना, क्योंकि To do list बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। उससे तुमको एक रोड मैप मिलता है कि तुमको पूरे दिन में क्या करना है क्या नहीं करना है। और एक चीज़ है कि लाइव स्टडी का जो टाइमिंग है, I know अभी फ़िक्स नहीं हो पा रहा है, बट मैं ट्राई करूँगी उसको जल्दी से फ़िक्स करने का। मे बी छठ पूजा तक तो मैं ऐसे रैंडम लाइव जाऊँगी, बट छठ पूजा के बाद जो लाइव का टाइमिंग है ना, उसको फ़िक्स कर देंगे।
और वही टाइमिंग रखेंगे आपका फाइव थर्टी के अराउंड ही टाइमिंग रखेंगे लाइव का। और फाइव जो हमारा फ़र्स्ट स्लॉट होगा five to eight thirty, then nine thirty to eleven thirty, इस टाइप से। बट हाँ, अभी मैं फ़िक्स नहीं कर रही हूँ, क्योंकि देखो अभी दिवाली भी है, फिर छठ पूजा है, तो इस फेस्टिवल में मतलब बहुत सारे बच्चे का ऐसा होता है कि पढ़ाई नहीं हो पाता है, फिर थोड़ा सा काम वगैरह भी रहता है। लेकिन वही है कि मैं रैंडम लाइव करूँगी, लाइक चार घंटे, पाँच घंटे, छः घंटे का लाइव किया, बट छठ पूजा के बाद एक हमारा प्रॉपर टाइमिंग रहेगा, उस टाइमिंग के अकॉर्डिंग लाइव जाएँगे। बट हाँ, जो लाइव भी है ना वो मैं वीक में फाइव डेज़ ही करूँगी, फाइव डेज़ या फिर फोर डेज़, और फाइव डेज़, हाँ फाइव डेज़ ही करूँगी। जैसे मंडे टू फ्राइडे, सैटरडे और संडे को ब्रेक लूँगी, जो कि लाइव से ब्रेक रहेगा मेरा, ना कि स्टडी से ब्रेक रहेगा। और अभी मैं एक्सरसाइज वगैरह की, और ये चीकू क्या हुआ ना कि मैं कल हम मतलब मैं पढ़ रही थी तो फिर इसको मैं इसी में बंद कर ली थी रूम में। तो रूम में बंद करने से एक चीज़ होता है कि ये सो भी लेता है और फिर उधर मम्मी काम भी कर लेती है और मैं पढ़ाई भी कर लेती हूँ। नहीं तो अगर बाहर रहता है ना तो सबको बहुत ज़्यादा परेशान करता है। और यहाँ पे मैं मैगज़ीन कर रही हूँ। देखो मैगज़ीन के लिए I know कि सबका बैक रह, रह गया होगा मैगज़ीन, तो क्या करो कि जो भी मंथ का आया है ना अभी उसको कवर करो। और जैसे सितंबर किया, फिर अगस्त किया, फिर जुलाई किया, फिर जून किया, फिर मई किया। तो मेरा कैसे हुआ है कि मेरा मई का हुआ है, जून का हुआ है, जुलाई अगस्त नहीं हुआ है, और सितंबर का मैं अभी कर रही हूँ। और मैगज़ीन पढ़ने का जो मेरा तरीका है ना, मैं क्या करती हूँ कि सबसे पहले मैं वीडियो लेक्चर से करूँगी और उसके बाद चीज़ें हाईलाइट हो जाती है, चीज़ें समझ में भी आ जाता है। फिर मैं क्या करती हूँ कि एक बार खुद से रीड करती हूँ और जब भी मैं रीड करती हूँ उसी समय उसका मैं नोट्स भी बना लेती हूँ। तो मई और जून का तो मेरा पूरा प्रॉपर नोट्स है, जुलाई अगस्त का तो मैं पढ़ी ही नहीं हूँ। फिर सितंबर का करूँगी और इधर मैं मई जून का भी कर लूँगी। और पीटी पे रिलाई होने से बेटर है कि तुम मैगज़ीन खुद से करो, खुद का नोट्स बनाओ और उस नोट्स को बहुत टाइम रिवीजन करो। मैं तो डर गई हूँ पीटी पे रिलाई होने से, मेरे से पॉसिबल नहीं है। मतलब नेक्स्ट ईयर जो मेरा हालत हुआ था ना, वैसे सही है, तुमको समझ में आना चाहिए कि तुम्हारा जो वीक पॉइंट है वो क्या है। मुझे बहुत अच्छे से समझ में आ गया था कि मेरा वीक पॉइंट क्या है। और ठीक है, फर्स्ट अटेम्प्ट था और मैं उस प्रेशर को नहीं झेल पाई थी, क्योंकि बहुत ज़्यादा वो प्रेशर आता है और तुमको समझ में नहीं आता है कि तुम क्या कर रहे हो क्या नहीं कर रहे हो। तुमको ऐसा लगता है ना कि हाँ सब कुछ इम्पोर्टेंट है, सब कुछ पढ़ के जाना है, लेकिन ऐसा नहीं है। तुमको एकदम सेलेक्टिव चीज़ें ही पढ़ के जाना रहता है और उसमें तुम्हारा अगर होना रहेगा ना तो उससे भी हो जाएगा। तुम सौ चीज़ें पढ़ लोगे लेकिन अगर उसको रिवीजन नहीं करोगे ना तो वो सौ चीज़ें पढ़ने का कुछ मतलब नहीं बनता है। और इस बार मेरा रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा लिमिटेड है और उसको ही मैं मल्टीपल टाइम रिवीजन भी कर रही हूँ।
Spiders, butterfly, wasp, bees and frogs. Mud pudding. Male butterfly gather in muddy.
और यहाँ पे मैं इन्वायरमेंट का रिवीजन कर रही थी। तो यूट्यूब पे एक परिश्रम सीरीज चल रहा है, शायद परिश्रम ही है, मुझे उतना अच्छे से याद नहीं है, बट हाँ टारगेट यूपीएससी का और सुदर्शन लोधा सर, तो वो क्या कर रहे हैं ना कि प्रीलिम्स के लिए इन्वायरमेंट करा रहे हैं। तो तुम क्या कर सकते हो, अपने दिन में थर्टी मिनट फिफ्टीन मिनट मतलब जितना भी तुमको टाइम मिल रहा है उसमें तुम क्या करो कि उसको करो और फिर रिवीजन भी साथ साथ करते चलो, क्योंकि इन्वायरमेंट का तुम स्टैटिक कितना भी पढ़ लो, इन्वायरमेंट करेंट से ही आता है। और एक मुझे कमेंट आया था कि आपका ऑप्शनल का स्ट्रैटेजी बताओ, तो देखो मैं ऐसे रैंडम तो नहीं बता सकती हूँ, मुझे पहले ये पता होना चाहिए कि आपका ऑप्शनल क्या है। जैसे कि मेरा ऑप्शनल सोशियोलॉजी है, तो अगर तुम्हारा ऑप्शनल सोशियोलॉजी होगा तो मैं उस पर नेक्स्ट वीडियो बना दूँगी, बुक लिस्ट वगैरह रिसोर्सेज जो भी मैं फॉलो कर रही हूँ उस चीज़ को लेके। तो आप आज के वीडियो में कमेंट करना कि आपका ऑप्शनल क्या है, फिर मैं आपको डिटेल्स में बता दूँगी, मे बी उससे बहुत लोगों को हेल्पफुल हो। सो ऑलरेडी ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो गया है, तो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। So take care everyone, all the best and bye bye.